सलामु अलेकुम लास्टाइम हमने अपनी जो डिसकेशन थी वो छोड़ी थी कंप्यूटर और उसके कंपोनेंट्स के उपर आज हम इंशालला वहां से आगे फर्दर डिसकेश करते हैं कंप्यूटर के जो मेंन कंपोनेंट्स हैं उनको मैंने यहां बोर्ड के उपर लिस्ट डाउन किया हुआ है, आपको स्लाइट के उपर स्क्रीन के ऊपर ने जर आ रहा होगा, आप उन कंपोनेंट्स को देख सकते हैं, मैं डेफिनिशन इसके तुबारा से आपको बता देता computer एक ऐसी machine है चुनके last time हम इस पर बात कर चुके हैं कि आम तोर पर आजकल जो इस्तमालोने वाले computer जैम सारी electronic है so computer एक ऐसी machine है जो data को input की farm में user से हासिल करती है और उसके बाद उसको process करने के बाद output में convert कर देती है और बाद में उसे अपने पास में फूस कर लेती है ताके जरुरत पेश आए तो हम उसको reuse कर सकें आज हम इंशाला इन चारों components के उपर बात करेंगे one after one हम इन components को देखते हैं और उसके बाद हम बात को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं पहला component यहां board के उपर आपको नज़र आ रहा है screen के उपर भी आपको यह नज़र आ रहा होगा अब उस component को देखें और समझने की कोशिश करें सबसे पहले हम इसके दो हिससे करते हैं एक चीज़ जो मैं यहां पे clear करता जाता हूँ वो ये computer के अंदर जितनी भी terminology होती है यह सारी की सारी terminology अपने अंदर इनके मानी और मफ़ूम पुशिदा होता है जिसकी वज़ा से हम इसको बासानी समझ भी सकते हैं और इसको समझने के साथ-साथ इसके अंदर जो छुपे हुए मानी हैं उनसे सीख भी सकते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इन और पुट की तो यह दो मुख्तलिफ अलफाज से मिलके बना एक word है अगर हम simply इसके दो हिसे करें तो यह बनता है इन और यह बनता है पुट इन का मतलब अगर लफज इमानी हम इसे उर्दू में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब बनता है मी और पुट का मतलब होता है रखना किसी चीज को कहीं पे रख देना हम इसको पुट की सेंस में कंसेटर करने हैं तो दोनों लफजों को इकठा कर दें तो बना इन्पुट हम इसे कहते हैं किसी चीज को कहीं पे रखना सिंपली अगर हम कंप्यूटर में इसकी डेफिनेशन को समझने की कोशिश करें तो बनता है अगर हम इसके साथ कोई फिजिकल कंपोनेंट इन्पुट के साथ जोड़ दें तो वो बन जाता है इन्पुट डिवाइस डिवाइस वो एकविपमेंट है जिसके जरीए से हम कोई टास्क पर फार्म करते हैं ये वो डिवाइसिस होती हैं जो कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए इस्तमाल होती है, डेटा कंप्यूटर में पहुंचाने के लिए, हम input devices को इस्तमाल करते हैं कुछ input devices उनकी मिसालें आपको सक्रीन के उपर नजर आ रही होंगी, यहां पे वो डाइग्रामेटिकली आपको सक्रीन के उपर नजर आ रही होंगी मैं यहां पे उनमें से दो एक्जेंपल्स यहां पे लिखी हुई हैं जो most commonly आजकर इस्तमाल होती हैं उनमें mouse और keyboard यह दोनो input devices हैं और computer के अंदर data को enter करने के लिए हम आम तोर पे इनको इस्तमाल करते हैं अब हम बात करते हैं दूसरे main component के उपर that is processing device processing simply operations को execute करने का एक फिनामिना है जिसमें हमने अपने operations को execute करना होता है अगर सिरफ हम बात करें processing के लेकिन जब इसके साथ device आजाता है तो simply हम कहते हैं the working on data are to perform different operations it must be called as processing और अगर हम इसके साथ device को जोड़ दें तो the component that is essentially been required to process the data and convert it into the form of information it must be called as processing devices computer में हमारे पास सिरफ एक ही बुनियादी component है जो data को process करने के लिए इस्तमाल होता है हम उसे इस लेवल पे central processing unit the brain of the computer के नाम से भी consider करते हैं center processing unit is also known as the brain of computer and brain of computer is placed on the motherboard so motherboard हमारे पास एक ऐसा component है जिसमें सारे के सारे components को indulge किया जाता है उसके साथ जोड़ा जाता है कोई भी component जो computer के अंदर मुझूद है वो सारे के सारे motherboard का हिस्सा होंगे जितने भी computers आज तक बने हैं उन सब computers में कम असकम एक center processing unit चिप वो लास्मी तोर पर मुझूद होती है यह chip ही data को process और execute करने के लिए responsible होती है अब उसके बाद हम तीसरे component की बात करते हैं सगरीन के उपर आपको center processing unit की जो डाइग्राम है वो नजर आ रही होगे output devices में सबसे पहले हम बात करते हैं इस word की out और put जैसे के last time मैंने बताया था put का मतलब होता है रखना उर्दू में अगर हम इसको translate करें और out बाहिर so ऐसी चीज़ जिसे हम computer से बाहिर रखने की कोशिश करते हैं बाहिर निकालने की कोशिश करते हैं it is called output the proper definition that is used for the computer is the data processed into the useful information is called output एक ऐसा data जो process हो चुका हो information में तबदील हो चुका हो हम उसे output के मानों में consider करते हैं अब जब इसके साथ devices को जोड़ दिया जाता है तो ये वो components होते हैं जो data को display करने के लिए इस्तमाल होते हैं अब display चीज़ों को करने के लिए हमारे पास दो methods होते हैं वो इंशाला हम आगे चलके discuss करेंगे लेकिन थोड़ा signit में दे देता हूँ वो एक pattern होता है जिसे हम कहते हैं soft farm एक को हम कहते है hard farm soft farm में आप चीज़ों को screen के ओपर देख सकते हैं या सुन सकते हैं आप उन्हें touch नहीं कर सकते वो intangible parts होते हैं लेकिन जो hard parts होते हैं आप उन्हें touch कर सकते हैं like paper material and so on so forth इसकी भी examples आपको screen के ओपर भी नज़र आ रही होंगी board पे भी मैंने list आउन की हुई है screen और printer are commonly used as output devices अब हमारे पास जो output devices हैं इनका basic concept जानने के बाद हम बात करते हैं अब आखरी component जो computer के लिए सबसे जो computer की definition मुकमल करने के लिए सबसे अहम हिसा consider होता है that is storage devices अगर इस हिसे को निकाल दे तो हमारे पास definition बनती है machine की जैसे कि मैंने last lecture में भी इसको discuss किया था machine में ये तीनो components मुझूद होते हैं चाहे वो manual हो चाहे वो electronic farm के अदर हो लेकिन अगर चोथा component आ जाए तो ये machine अब computer में बदल जाती है storage क्या चीज़ होती है data को बाद में इस्तमाल करने के लिए कुछ देर के लिए अपने अंदर महफूस करने की इसलाहियत हम इसे storage के नाम से represent करते हैं cutting to the definition storage refers to the capturing data for the later use हम बाद के इस्तमाल के लिए storage आम तोर पे करते हैं computer के अंदर ताके हम बाद में उस चीज़ को जो हमने information में convert कर दी उसको हम बाद में इस्तमाल कर से storage को हम secondary storage, auxiliary storage और permanent storage के नाम से represent करते हैं ये mcqs होते हैं जो mostly paper में आपको पूछे जा सकते हैं secondary storage ये computer में चुँके बात हो रही थी permanent storage की तो secondary storage computer के नदर आम तोर पे resident होती है और जब हम चाहें उसको reuse कर सकते हैं यहां common examples उसकी मैंने लिखियो ही है, screen के उपर भी आपको ये नज़र आ रही होगी हमारे पास most common storage devices में hard disk, USB flash, media CD, DVD और इस तरह के media जा जाते हैं जिनके जरीए से हम computer गंदे data को एक लंबे अरसे तक महफूज रख सकते हैं आज के लिए फिल वक्त इतना ही मिलेंगे इंशाला अगले lecture में अला हाफिस